वेल, दोस्तों अगर आपने इस video पे क्लिक ये करके सोचा है कि मैं आपको इस video के अंदर बडी लोन के थ्रू लोन अप्लाई करना सिखाऊंगा तो भाई देखो पता है आज के डेट में ना ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि बडी लोन एप्लीकेशन से लोन अप्लाई तो करते हैं लेकिन एंड में जाके वो कुछ ना कुछ ऐसी मिस्टेक कर देते हैं जिनकी वजह से जो उनका लोन अप्लाई का प्रोसेस है वो रिजेक्ट हो जाता है। क्योंकि यार देखो बडी लोन ये खुद कहता है अपनी वेबसाइट के ऊपर भी कि हमारा जो लोन अप्रूवल रेट है वो भाई अस्सी परसेंट है, यानी कि अगर सौ लोग यहाँ से लोन अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें से अस्सी लोगों का लोन अप्रूव हो जाता है। तो दोस्तों अगर आपने इस video पे क्लिक किया है ना तो एक बार टाइम निकाल के इस video को कंप्लीट वॉच कर लो ताकि बडी लोन से लोन अप्लाई करने का जो कंफ्यूजन है वो आपके माइंड से हमेशा हमेशा के लिए क्लियर हो जाए। लेकिन दोस्तों video में आगे बढ़ने से पहले आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि जब भी कोई बडी लोन से लोन अप्लाई करता है तो भाई क्यों उसका लोन अप्रूवल रेट हाई रहता है। तो भाई साहब देखो बडी लोन ना एक लोन एग्रीगेटर प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे ना बहुत सारी एनबीएफसी कनेक्टेड है। जब भी हम यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल डालते हैं ना तो बडी लोन जो है वो इन सभी एनबीएफसी के पास हमारी जो पर्सनल डिटेल है वो सबमिट कर देता है और उनमें से जहां से भी हमको लोन का अप्रूवल आने वाला होगा वो आ जाएगा। मान के चलते कोई ऐसा पर्सन जो कि पहले पर्टिकुलर जाके सिंगल एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर रहा था, अगर उसका बार बार लोन रिजेक्ट हो रहा है और अगर वही पर्सन आके दोबारा से बडी लोन से लोन अप्लाई करता है तो भाई बहुत ज्यादा चांसेस है कि इसके पास जितने भी एनबीएफसी हैं उनमें से किसी ना किसी एक पे उस पर्सन का जो लोन है वो अप्रूव हो जाए। और अगर बात की जाए कि यहाँ पे कौन कौन लोन अप्लाई कर सकता है तो भाई अगर आप स्टूडेंट हो, हाउसवाइफ हो, सैलरी पर्सन हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, मतलब क्या कोई भी पर्सन हो, आप यहाँ से इजीली लोन अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप बात की जाए डॉक्यूमेंट की तो भाई अगर आपके पास सिर्फ अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड है तो उसके बेसिस पे भी आप यहाँ से पर्सनल लोन अप्लाई कर सकते हो। और मान के चलते अगर आपको कोई हायर अमाउंट का लोन चाहिए तो भाई वहां पे आपको अपना बैंक स्टेटमेंट सबमिट करना पड़ेगा, उसके बेसिस पे आपको हायर अमाउंट का लोन प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब एक बार इस video को स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पे प्रूफ दिखा देता हूं ताकि भाई आपको video देखने में मजा आए। यहाँ पे आप देख सकते हो बडी लोन के थ्रू एक लेंडर के द्वारा हमको लोन प्रोवाइड किया गया है और आप मानोगे नहीं सिर्फ और सिर्फ दो से तीन मिनट के अंदर जो भी हमारे लोन अमाउंट था यहाँ पे आप प्रूफ देख लो हमारे Bank account के अंदर सक्सेसफुल क्रेडिट भी हो चुका है। और जिस पर्सन का मैंने यहाँ पे लोन अप्लाई किया था उसका पहले ना दो से तीन बार लोन रिजेक्ट भी हो चुका है। तो भाई यही प्लस पॉइंट हमको यहाँ पे मिल जाता है। तो फिर चलो एक बार मैं आपको बता देता हूँ कैसा फ्यू मिनट्स में बडी लोन के थ्रू अपना पर्सनल लोन अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बडी लोन एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे आप एप्लीकेशन को ओपन करते हो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो सबसे पहले आपको अपना वो वाला Phone number डालना है जिससे भी आप अपना लोन अप्लाई करना चाहते हो। तो अभी हम फटाफट अपना Phone number डाल लेते हैं। देख सकते हो Phone number डालने के बाद उस पर ओटीपी आएगा और एक बार आपको ओटीपी अपना वेरीफाई करवा देना है। अब दोस्तों इस वाले पेज पे आपके पास लोन अमाउंट डालने का ऑप्शन आ रहा होगा। अब देखो यहाँ पे ना आप मेरी एक बात ध्यान रखना, मान के चलते हैं अगर आपको बीस हजार का यहाँ पे लोन अमाउंट चाहिए ना तो भाई आपको यहाँ पे ना तीस हजार या फिर पैंतीस हजार के आसपास का लोन अमाउंट डालना पड़ेगा। क्योंकि ऐसा मैंने अक्सर देखा है कि बड़ी लोन के अंदर आप जितना लोन अमाउंट डालते हो ये उससे कम ही आपको प्रोवाइड करवाता है। तो भाई देखो मान के चलते अगर मेरे को यहाँ पे पचास हजार का लोन अमाउंट चाहिए तो भाई मैं यहाँ पे पिछहत्तर हजार से अब डालूंगा। मैंने यहाँ पे सत्तर हजार मान के चलो डाल दिया। उसके बाद नेक्स्ट वाले सेक्शन के अंदर आपको अपनी मेल आईडी प्रोवाइड करवानी पड़ेगी। ये दोनों चीजें डालने के बाद आपको सिंपली इसको प्रोसीड कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो हमसे पूछ रहा है कि what type of your loan, यानी कि आप किस प्रकार का लोन अप्लाई करना चाहते हो। देख सकते हो आपके पास दो ऑप्शन है, पर्सनल लोन और दूसरा बिजनेस लोन का। तो भाई हम यहाँ पे सिंपली पर्सनल लोन वाले पे क्लिक कर देते हैं। अब पर्सनल लोन के अंदर भी ये पूछ रहा है आपसे कि आप सैलरी पर्सन हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो या फिर आप स्टूडेंट हो। अब देखो, आप मेरी एक बात ध्यान रखना, अगर आप यहाँ पे स्टूडेंट सिलेक्ट कर देते हो तो भाई आपका लोन 100% रिजेक्ट हो जाएगा। आपको भाई इसको सिलेक्ट बिल्कुल नहीं करना, आपको यहाँ पे सैलरीड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड में से कोई एक यहाँ पे बताना पड़ेगा। हम यहाँ पे ना सैलरीड सिलेक्ट कर देते हैं। देख सकते हो सैलरी सिलेक्ट करने के बाद अब ये पूछ रहा है कि आपकी जो सैलरी होती है वो कौन से मोड में आपको भेजी जाती है। आपकी सैलरी बैंक के अंदर आती है या फिर आपको सैलरी कैश के रूप में मिलती है। अगर देखो आपने यहाँ पे कैश सिलेक्ट कर दिया तो भी आपका लोन रिजेक्ट हो सकता है, क्योंकि भाई आपका जो कैश है वो ट्रैक नहीं हो पाता। तो भाई आपको यहाँ पे सिंपली Bank अकाउंट डाल देना है। बैंक सिलेक्ट करके आप इसको जैसे ही प्रोसीड करते हो, अब यहाँ पे आपको अपनी वर्क डिटेल देनी पड़ेगी। देख सकते हो जैसे हम यहाँ पे कंपनी टाइप में चूज करते हैं, private sector, public sector, government sector, मतलब कि आप जिस भी सेक्टर के अंदर काम करते हो वो आपको यहाँ पे डाल देना है। हम यहाँ पे सिंपली प्राइवेट सेक्टर सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद कंपनी नेम के अंदर आप देख सकते हो, एग्जाम्पल के लिए मान के चलते हैं कि जैसे बहुत सारी कंपनी आई, आप उन कंपनी में से कोई सा भी डाल सकते हो। हमने यहाँ पे जैसे कि गूगल डाल दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना सिंपली पिन कोड डाल देना है। ये सारी चीजें फिल करने के बाद आप देख सकते हो आपको सिंपली इसको प्रोसीड कर देना है। अब देखो, अब नेक्स्ट वाले पेज के अंदर ना आप जो वर्क कर रहे हो उसकी डिटेल आपको देनी पड़ेगी, यानी कि आप अपनी कंपनी के अंदर जो भी काम कर रहे हो वो कितने साल से करते आ रहे हो। तो भाई हम यहाँ से दो से पांच साल सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको अपना डेजिग्नेशन भी सिलेक्ट करना पड़ेगा, यानी कि आप किस पद पे हो, मैनेजर हो, सुपरवाइजर हो, जो भी हो आप यहाँ पे बता सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने मैनेजर सिलेक्ट कर दिया। इसके बाद हम इसको प्रोसीड कर देते हैं। अब दोस्तों इस वाले पेज पे आपको यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल देनी पड़ेगी। यहाँ पे आपको सबसे पहले बताना पड़ेगा कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। अब देखो डेट ऑफ बर्थ देते वक्त आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आपकी जो एज है ना वो टोटल कैलकुलेट है कि 21 ईयर या फिर उससे अबव आनी चाहिए। अगर उससे नीचे आती है तो भी आपको जो लोन है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो वही डेट ऑफ बर्थ बताने के बाद आपको सिंपली मेल फीमेल जो भी हो, मतलब कि आपको जेंडर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको सिंपली अपनी हायर क्वालिफिकेशन सिलेक्ट करनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो तीन चार क्वालिफिकेशन आ जाएंगी, आप इनमें से कोई सा भी एक सिलेक्ट कर लेना। हमने यहाँ पे ग्रेजुएट डाल दिया। उसके बाद आपको सिंपली इसको प्रोसीड कर देना है। अब दोस्तों इस वाले पेज पे आपको यहाँ पे अपना कंप्लीट पैन कार्ड का नंबर डालना पड़ेगा। पैन कार्ड नंबर डालने के बाद आपके पैन कार्ड के अंदर जो भी आपका फर्स्ट नेम हो वो यहाँ पे डाल देना। उसके बाद जो भी आपका नाम हो वो मतलब लास्ट नेम हो वो यहाँ पे डाल देना। उसके बाद ये सारी चीजें फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली इसको प्रोसीड कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा प्रोसेसिंग होगा। अब इस पेज पे ना ये हमारी कम्युनिकेशन एड्रेस को वेरीफाई करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले तो आपको रेजिडेंस टाइप बता देना है, यानी कि आप जिस भी मकान के अंदर रहते हो वो आपका है, ओन बाय पेरेंट्स है या फिर ओन बाय सिबलिंग्स है, तो भी हमारा सेल्फ ओनली हम डाल देते हैं। उसके बाद पूछ रहा है कि आप अपने करंट एड्रेस पे कितने साल से रहते आ रहे हो। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको टोटल टाइमिंग मिल जाएगी, आप यहाँ पे सिंपली डाल सकते हो। हम छह महीने से एक साल लिख देते हैं। उसके बाद नीचे में आपको यहाँ पे अपना पिन कोड डाल देना है। उसके बाद आपको इसको प्रोसीड कर देना है। अब इस पेज पे आपको अपनी थोड़ी बहुत बैंक की डिटेल डालनी पड़ेगी। जैसे कि सबसे पहले पूछ रहा है आपकी मंथली इनकम, तो भाई मेक श्योर करना कि आपके यहाँ पे मंथली इनकम ना बीस हजार या फिर उससे अबव होनी चाहिए, तभी आपको लोन अप्रूवल के चांसेस हाई देखने को मिलते हैं। उसके बाद आपको सिंपली अपना Bank अकाउंट सिलेक्ट कर लेना है। तो भाई हमने अपना स्टेट बैंक सिलेक्ट कर लिया। अब ये पूछ रहा है are you interested in a credit card, तो भाई देखो अगर आपने येस कर दिया ना तो ये आपको लोन के साथ साथ क्रेडिट कार्ड के भी ऑप्शन प्रोवाइड करवाने लगेगा। तो भाई हम यहाँ पे सिंपली इसको नो कर देते हैं, क्योंकि अभी के लिए हमको सिर्फ अपना लोन ही प्रोसीड करना है। देख सकते हो हमने सारी चीजें फिलअप कर दिया, उसके बाद हम इसको प्रोसीड कर देते हैं। अब देखो यहाँ पे जो हमारी लोन एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुल सबमिट होने के लिए रेडी हो चुकी है। आपको इनकी टर्म एंड कंडीशन को अगर पढ़ना हो तो पढ़ लेना, वरना आपको सिंपली इनकी जो टर्म एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट करना है और इसको सिंपली यहाँ पे सबमिट कर देना है। अब देख सकते हो ये ना थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लेगा, क्योंकि जो भी हमने यहाँ पे फिलअप किया है वो अब सबमिट हो रहा है। अब ये जैसे ही सबमिट हो जाता है उसके बाद बडी लोन ना हमको बहुत सारी एनबीएफसी दिखाएगा कि भाई आप इन एनबीएफसी में जाके अपना पर्सनल लोन डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। देख सकते हो ये अभी भी प्रोसेसिंग चल रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे आप फाइनली देख सकते हो हम यहाँ पे बडी लोन का जो भी डैशबोर्ड है उसके ऊपर कंप्लीटली आ चुके हैं। अब देखो ये जो डैशबोर्ड है ना बहुत ज्यादा अपडेटेड हो चुका है, तो एक बार ना आप समझ लेना कि आपको कहां से लोन अप्लाई करना है, वरना भाई यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, आप कंफ्यूज होके कोई गलत लोन एप्लीकेशन से लोन अप्लाई कर बैठोगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो एक एक करके मैं आपको बताता चला जाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन ना आपको इंस्टेंट लोन का दिया जाता है, उसके बाद आपको क्रेडिट कार्ड मिलेगा जो कि हमको देखना ही नहीं है। लोन स्टेटस के अंदर जो भी आपने लोन अप्लाई कर रखा होगा उसका स्टेटस आप यहीं से ट्रैक कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे आप एक और चीज देख सकते हो, ये जो हमारा बडी स्कोर है ना ये बहुत काम की चीज है। अभी मैं आपको ये भी बता दूंगा कि आप ये, मतलब ये कैसे काम करती है। ये आपके तब काम आएगी जब आपका जो लोन है वो रिजेक्ट हो जाता है। लेकिन भाई देखो उससे पहले ना एक कंफ्यूजन मैं आपके क्लियर करना चाहूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास ना बहुत सारी ऐसी लोन एप्लीकेशन आई है जिनसे कि लोन अप्लाई किया जा सकता है। लेकिन यार देखो आपको यही बात समझनी पड़ेगी, यूट्यूब के ऊपर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो गलत जानकारी देते हैं। वो लोग क्या करेंगे, बडी लोन से लोन अप्लाई करके दिखा देंगे और वो बोलेंगे कि आप इन एप्लीकेशन से आप जाके अपना लोन अप्लाई करो। अब यार देखो आप मेरे को एक बात बताओ, ये यहाँ पे जो एप्लीकेशन है ये स्पॉन्सर्ड एड के अंदर आती है। बडी लोन इन एप्लीकेशन से पैसे ले रहे हैं इनको यहाँ पे लिस्ट करने के लिए। ये एप्लीकेशन आपको कोई डायरेक्ट लोन प्रोवाइड नहीं करती, ये बस एक स्पॉन्सर है, मतलब बडी लोन पेड प्रमोशन कर रहा है बेसिकली। इन एप्लीकेशन से पैसे ले रहा है, इनको यहाँ पे लिस्ट कर रहा है और लोग समझते हैं कि इन एप्लीकेशन से उनको लोन मिल जाएगा, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। और यहाँ पे आप नीचे में भी देख सकते हो, आपको यहाँ पे थोड़े बहुत बैनर भी देखने को मिल जाएंगे और भाई लोग ना इन बैनर पे भी क्लिक करके बोलते हैं कि आपको यहाँ से लोन मिल जाएगा, भाई जबकि ऐसा भी बिल्कुल नहीं होता। ये जो बैनर है ये भी हमारी स्पॉन्सर्ड एड के अंदर ही आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो रूपी रेड्डी आपका यहाँ भी आ रहा है, बजाज फिनसर्व आपका यहाँ भी आ रहा है और बजाज फिनसर्व आपका यहाँ भी आ रहा है। तो भाई कुल मिला जुला के आप ये जो नीचे वाला सेक्शन है आप यहाँ से लोन कतई भी अप्लाई नहीं कर सकते। अब आपको लोन कहाँ से अप्लाई करना है एक बार मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, आप जब ऊपर आते हो तो यहाँ पे आपको इंस्टेंट लोन का सेक्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली इसी पे क्लिक कर देना है। देख सकते हो आप इस पे जैसे ही क्लिक करोगे अभी हमको हमारी एलिजिबिलिटी के हिसाब से बताएगा कि आपको कहाँ से लोन अप्लाई करना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, जो बाहर वाले ऑप्शन थे और जो अंदर वाले ऑप्शन है, हो सकता है कि मैच हो जाए, लेकिन अंदर वाले ऑप्शन है जि-, मतलब जितने भी हैं उनसे भाई कंफर्म हमको लोन मिल ही जाता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे आपके पास जितने भी ऑप्शन आ रहे हैं ना, एक बार ना इन सबको आपको कंपेरिजन करना है, देख लेना कि हमको किससे ज्यादा लोन अमाउंट मिलता है और हमको किस में कितना कम इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ता है। अगर मैं आपको यहीं पे बताऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे में तो थोड़े बहुत हाई इंटरेस्ट रेट है, अगर आप थोड़ा सा ऊपर में आते हो ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अ, मैं आपको एक आध बता भी देता हूँ। जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, एम पॉकेट है, एम पॉकेट के थ्रू हम मैक्सिमम तीस हज़ार का लोन अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन वहीं पे अगर आप थोड़ा सा और ऊपर आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर में आपको थोड़े बढ़िया बढ़िया मतलब लोन अमाउंट है वो मिलेंगे।
जैसे कि मनी के थ्रू हम मैक्सिमम पाँच लाख का लोन अप्लाई कर सकते हैं, फटाक पे से बीस हज़ार का। वहीं पे ऊपर अगर आप आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अब मेरे को ना बजाज फिनसर्व यहाँ पे थोड़ा बढ़िया लग रहा है। यहाँ पे मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम पच्चीस लाख रुपए का लोन जो है वो अप्लाई कर सकता हूँ। मेरा पूरा प्रोसेस यहाँ पे पेपरलेस रहने वाला है। तो भाई देखो, मैं यहाँ से बजाज फिनसर्व से लोन अप्लाई करके आपको आपको दिखाने वाला हूँ। लेकिन मान के चलते हैं, अगर आपका ये भी ऑप्शन नहीं आ रहा ना तो उसका भी एक बार मैं आपको इलाज बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको यहाँ पे मेन्यू वाला सेक्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। मेन्यू वाले सेक्शन के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पे एक बड़ी स्कोर करके मिल जाएगा, आपको इस बड़ी स्कोर पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास कुछ इस तरह का पेज रिलोड होगा। अब देखो जो ये बड़ी स्कोर है ना, ये हमारे स्कोर चेक करेगा और उसके आधार पे हमको लोन एप्लीकेशन सजेस्ट करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे अपनी कुछ पर्सनल डिटेल डालनी पड़ेगी, जैसे कि आपका first name, last name, email ID, उसके बाद अपना मतलब परमानेंट अकाउंट नंबर यानी कि आपको पैन कार्ड नंबर डाल देना है, डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, जेंडर में मतलब चूज कर लेना, मेल फीमेल जो भी हो आप यहाँ पे बता सकते हो। उसके बाद नीचे में आप देख सकते हो रेजिडेंशियल आपका पिन कोड, मोबाइल नंबर और आपको ओटीपी के थ्रू उसको वेरीफाई करवा देना है। अभी सारी चीजें फिलअप करने के बाद आपको इनकी टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पे आपको simply check free credit score पे क्लिक कर देना है। अब आपका क्रेडिट स्कोर चेक होने के बाद अगर आपको कोई लोन एप्लीकेशन सजेस्ट नहीं हो रही होंगी तो भाई इसके बाद वो सजेस्ट आपको होने लगेंगी और वहीं से आप डायरेक्टली जाके लोन अप्लाई कर सकते हो। लेकिन दोस्तों हमारे केस में हमको ऑलरेडी एप्लीकेशन सजेस्ट हो रही है तो हम ये प्रोसेस कंप्लीट नहीं करने वाले। हम यहाँ पे सिंपली बैक आ जाते हैं और बैक आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा यहाँ पे बजाज फिनसर्व ये रहा, हम सिंपली यहीं से लोन अप्लाई करने वाले हैं। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो इसने मेरे नंबर को वेरीफाई करते हुए मेरी कुछ डिटेल यहाँ पे इसने ऑलरेडी फिल कर दी है। अब अगर आप इसको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हो तो प्रोफेशनल डिटेल के अंदर आपको अपनी इंप्लॉयमेंट टाइप भी सिलेक्ट करनी पड़ेगी कि भाई आप सैलरीड पर्सन हो या फिर आप सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हो। यहाँ पे आप देख सकते हो अगर हम यहाँ पे सैलरीड पर्सन चूज करते हैं तो सबसे पहले पूछ रहा है कि आपकी मंथली इनकम क्या है, उसके बाद टोटल मंथली आपकी ईएमआई कितनी है। अब देखो यहाँ पे ये नहीं बताना कि आपको ईएमआई कितनी भरनी पड़ेगी, आपको यहाँ पे ये बताना है कि अगर आपकी ऑलरेडी कोई लोन है और उसकी ईएमआई चल रही है तो भाई वो ईएमआई आपकी कितनी है इधर, और अगर आपकी कोई भी ईएमआई नहीं चल रही तो आप यहाँ पे जीरो भी फिल कर सकते हो। उसके बाद आपको अपनी कंपनी का नाम डाल देना है जिस भी कंपनी के अंदर आप काम करते हो। उसके बाद आपको अपनी कंपनी का पिन कोड डाल देना है। इसके बाद आपको सिंपली चेक ऑफर पे क्लिक कर देना है। लेकिन बाय चांस अगर आप यहाँ पे सैलरीड पर्सन चूज कर लेते हो ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले आपको अपने ऑक्यूपेशन के अंदर बताना पड़ेगा भाई आप काम क्या करते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे प्रोफेशन आ जाएंगे, मैंने इसमें से एक चूज कर लिया। उसके बाद अब यहाँ पे आपको अपनी एनुअल इनकम डाल देनी है और मेक श्योर करना भाई सैलरीड पर्सन के केस में भी और सेल्फ एम्प्लॉयड में भी आपकी कम से कम एनुअल इनकम चार लाख या फिर पांच लाख होनी चाहिए, तभी लोन अप्रूवल के आपको चांसेस मिल जाते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा प्रोसेसिंग होने के बाद मेरे को मेरे पैन कार्ड के हिसाब से यहाँ पे मैक्सिमम छह लाख रुपए तक का लोन का ऑफर दिया जा रहा है। और यहाँ पे ऐसा नहीं है कि मैं छह लाख का ही लोन ले सकता हूं, यहाँ पे अगर मैं चाहूं तो इसको भाई कम करके मैं मिनिमम एक लाख का और मैक्सिमम मैं यहाँ से पैंतीस लाख रुपए तक का भी लोन अप्लाई कर सकता हूं। लेकिन भाई मैं यहाँ पे सिंपली एक लाख रुपए का लोन अमाउंट डालता हूं ताकि आपको समझाने में बढ़िया रहे। यहाँ पे आप देख सकते हो अब हमको टोटल तीन तरह के लोन के टेन्योर मिलते हैं। सबसे पहला फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन, दूसरा फ्लेक्सी टर्म लोन, तीसरा हमारा टर्म लोन। अब देखो यहाँ पे जो हमारा फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन है इसके बारे में बताया जा रहा है with flexi hybrid loan You will have to pay only interest in the initial tenure, यानी कि आपको इनिशियली यानी कि शुरुआत के अंदर आपको सिर्फ अपना इंटरेस्ट ही पे करना पड़ेगा। उसके बाद बोल रहा है you can also part pay and withdraw throughout the loan tenure and you will be change interest only on the amount you have utilise, यानी कि जितना भी आप अमाउंट यहाँ से यूटिलाइज करते हो सिर्फ आपको उतना ही पार्ट पेमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद जो भी आपका अमाउंट यहाँ पे बचा रहेगा उस पर आपको कुछ भी इंटरेस्ट वगैरह देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसके साथ साथ फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन के अंदर आपको 36, 48, 60, 72, 84 और 96 महीने का भी टाइम मिल जाता है। अब देखो अगर मैं यहाँ पे 96 महीने चूज करता हूँ तो यहाँ पे मेरी इनिशियल 24 ईएमआई का इंटरेस्ट रेट जो होता है वो ग्यारह सौ सड़सठ रुपए होता है। अब मैं इसको 36 महीने भी करता हूँ ना तो भी इंटरेस्ट रेट हमारा इनिशियली वाला चेंज नहीं होगा, लेकिन जो हमारा इंटरेस्ट प्लस प्रिंसिपल अमाउंट है वो चेंज होगा। यहाँ पे देख सकते हो 36 महीने का किया तो अड़तालीस सौ एक रुपया हो गया और छियानवे महीना क्या किया तो दो हजार इकसठ रुपया हो गया। यहीं पे अगर मैं आपको फ्लेक्सी टर्म लोन के बारे में बताऊं तो देखो ये है हाइब्रिड की तरह ही, लेकिन यहाँ पे जो आपको मतलब टेन्योर है ना वो कम हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैक्सिमम मेरे को बहत्तर महीने का टाइम मिल जाता है। वहीं पे टर्म लोन मेरा यहाँ पे वो भी बहत्तर महीने का रहता है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हो टर्म लोन के केस में जो हमारा इंटरेस्ट रेट है वो बारह परसेंट का रहता है, फ्लेक्सी टर्म लोन के केस में चौदह परसेंट का रहता है और हाइब्रिड के केस में यहाँ पे चौदह परसेंट का रहता है। अब देखो अगर मैं आपको मेनली बताऊं तो आपको यहाँ पे हाइब्रिड ही सिलेक्ट करना है, क्योंकि यहाँ पे जितना भी आप पैसा खर्च करोगे सिर्फ उसी पे आपको इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। तो भाई अब सारी चीजें सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली प्रोसीड कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा नाम आ गया, मोबाइल नंबर आ गया, डेट ऑफ बर्थ आ गया और यहाँ पे मेरा एड्रेस भी आ रहा है, उसके बाद पिन कोड भी आ रहा है। अब यहाँ पे मेरे को अपडेट केवाईसी के अंदर मेरी अपनी केवाईसी भी अपडेट करवानी पड़ेगी, तो मैं सिंपली इस पे क्लिक कर देता हूं। अब देखो जैसे आप क्लिक करते हो ना ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा डिजी लॉकर पे। यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद get KYC done using DigiLocker पे आपको सिंपली इसकी परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपने आधार नंबर के थ्रू भी वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। तो भाई मेक श्योर करना कि आपको यहाँ पे अपना कंप्लीट आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल के सिंपली उसको सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा आधार वेरिफिकेशन था और जो हमारा एड्रेस वेरिफिकेशन था वो दोनों चीजें सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुकी हैं। अब यहाँ पे आपको सिंपली इसको प्रोसीड कर देना है। तो भाई इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना नाम डाल देना है। उसके बाद आपको अपना आईएफएससी कोड डाल देना है। कोड डालने के बाद आपको अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। उसके बाद सिलेक्ट कर लेना कि आपका सेविंग या फिर करंट कौन सा अकाउंट है। उसके बाद देखो अब वेरिफिकेशन के लिए ना एक रुपये आपके अकाउंट के अंदर क्रेडिट किए जाएंगे। अगर वो पैसे सक्सेसफुल क्रेडिट हो जाते हैं तो आपका अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा, अगर क्रेडिट नहीं हो पाते तो अकाउंट वेरिफिकेशन फेल हो जाएगा। तो भाई अब देख सकते हो हमने यहाँ पे सारी डालने के बाद इसको प्रोसीड कर दिया। अब प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो एक रुपए हमारे Bank account के अंदर सक्सेसफुल क्रेडिट हो चुका है। अब इस वाले पेज के अंदर आप देख सकते हो आपको अपना बैंक स्टेटमेंट भी वेरीफाई करवाना पड़ेगा। तो भाई मेक श्योर करना कि जिस भी अकाउंट के अंदर आपकी ट्रांजेक्शन ज्यादा होती है ना आप वही Bank अकाउंट यहाँ पे देना। मैंने एग्जांपल के लिए अपना कोटक महिंद्रा Bank डाल दिया। उसके बाद एग्रीगेटर के अंदर ये पूछ रहे हैं one money एनडीएल और अनुमति, इन तीनों में से आप कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे वन मनी चूज करके इसको प्रोसीड कर दिया। अब प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा Bank account है ना, यहाँ पे वेरिफिकेशन उसका हो जाएगा। उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे एक ओटीपी सबमिट करना पड़ेगा। ओटीपी मेरे इस वाले मोबाइल नंबर पे आएगा, मैं यहाँ पे इसको सबमिट कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो वन मनी की तरफ से मेरे को ओटीपी रिसीव हो चुका है और यहाँ पे मैंने ओटीपी सबमिट कर दिया। अब ओटीपी सबमिट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा Bank account सक्सेसफुल आ चुका है। अब यहाँ पे आपको एक और ओटीपी वेरीफाई करवाना पड़ेगा। सिंपली आपको अपना Bank account सिलेक्ट करना है, उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो भाई ओटीपी डालने के बाद सिंपली आपको उसको प्रोसीड कर देना है। अब हम दोबारा ओटीपी इसलिए वेरीफाई करवा रहे हैं क्योंकि अब ये ओटीपी कोटक महिंद्रा Bank की तरफ से भेजा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा Bank अकाउंट है वो सक्सेसफुल वेरीफाई हो चुका है। अब सिंपली आपको यहाँ पे अप्रूव और रिजेक्ट दो ऑप्शन आ रहे होंगे। अब मैं इसको सिंपली अप्रूव कर देता हूँ। अप्रूव करने के बाद यहाँ पे जो हमारा बैंक स्टेटमेंट है वो सक्सेसफुल हमारा वेरीफाई हो जाएगा। और एप्लीकेशन वेरीफाई होने के बाद आपके पास कुछ ऐसा मैसेज आ जाएगा कि भाई रिक्वेस्ट सबमिटेड सक्सेसफुल, और मेरे को यहाँ पे मेरी एप्लीकेशन आईडी भी दे दी गई है। जो हमारी केवाईसी है वो कंप्लीट हो गई है, हमारा जो Bank अकाउंट है वो भी अपडेट हो गया है, हमारी जो इनकम वेरिफिकेशन है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। अब मेरे को यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करवानी पड़ेगी। अब देखो ईमेल आईडी वेरीफाई करने वाले के लिए आपको सिंपली डन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे देख सकते हो इसने हमको रीडायरेक्ट कर दिया अपनी ही वेबसाइट के ऊपर। वेबसाइट पे आने के बाद अब सिंपली आपको ये थ्री डॉट का जो आइकन दिख रहा है आपको इसी पे क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपको चेक प्री अप्रूव ऑफर पे चले जाना है। अब जाने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी आपका मोबाइल नंबर है उससे सिंपली आपको उसको वेरीफाई कर लेना है। हमने यहाँ पे मोबाइल नंबर डाला, इसको वेरीफाई किया, उसके बाद नंबर पे ओटीपी आएगा। मैं यहाँ पे ओटीपी देख लेता हूँ। तो सिंपली आपको यहाँ पे अपना ओटीपी एंटर कर देना है। ओटीपी डालने के बाद उसको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो मोबाइल नंबर है वो भाई रजिस्टर्ड हो चुका है। अब भाई देखो अगर आपका प्री अप्रूव्ड के अंदर कोई भी लोन का ऑप्शन नहीं दिखता ना तो सिंपली आप इनके कार्ट वाले ऑप्शन के आ जाना। यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी हमने लोन अप्लाई किया था वो आपको दिख रहा है। एक लाख रुपए का लोन था नौ महीने के लिए। अब हमको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, सबसे पहला डिलीट का और दूसरा रिज्यूम का। अब हम इसको जैसे रिज्यूम करते हैं ना, हम यहाँ पे इस वाले पेज पे आ जाते हैं। यहाँ पे हमको अपना रेफरेंस नंबर वगैरह दिख रहा है। अब यहाँ पे आपको वेरीफाई योर ईमेल आईडी का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपनी ऑफिशियल ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर करनी पड़ेगी। अब देखो ज्यादा कंफ्यूज मत होना, ये आपकी ऑफिशियल ईमेल आईडी है, कोई ऑफिस की ईमेल आईडी नहीं है। तो भाई जो भी आपकी पर्सनल ईमेल आईडी हो वही डाल के आपको सिंपली जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके ईमेल आईडी पे एक ओटीपी भेजा जाएगा और वो ओटीपी आपको सिंपली यहाँ पे वेरीफाई कर देना है। अब देखो भाई जैसे आप ये वेरिफिकेशन अपनी कंप्लीट कर लेते हो ना, जो आपकी एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुल हमारी कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों ये था कंप्लीट प्रोसेस बडी लोन से लोन अप्लाई करने का। और भाई देखो जो हमने यहाँ पे बजाज से लोन अप्लाई किया ना, यहाँ पे आप साइड में प्रूफ भी देख सकते हो जो पैसा है वो हमारे Bank अकाउंट के अंदर सक्सेसफुल क्रेडिट भी हो चुका है। और भाई देखो मैंने ना बजाज फिनसर्व के ऊपर एक पर्टिकुलर डेडिकेटेड वीडियो भी बना रखी है, तो आप इस वाली वीडियो पे क्लिक करके डायरेक्टली जाके उससे अपना पर्सनल लोन जो है वो अप्लाई कर सकते हो। तो बस इतना था इस वीडियो के अंदर। मेक श्योर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलती है अपनी अगली किसी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।